हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने परिवार ak navlakar classes पर। तो दोस्तों, बहुत सारे स्टूडेंट कमेंट कर रहे थे, सर एक चैप्टर पढ़ा देते हैं फिर छोड़ देते हैं। तो जी हाँ, आज हम बात करने वाले हैं दोस्तों छत्तीसगढ़ पटवारी परीक्षा छात्रावास अधीक्षक। हम लोग आज गणित का जो डिस्कस करेंगे इस चैप्टर में आज हम लोग अध्ययन करने वाले हैं, ये पटवारी पर्पस से लिया गया है, पटवारी के सिलेबस को देख करके लिया गया है। लगभग पटवारी और छात्रावास अधीक्षक का सिलेबस समान है। चूंकि मैं एक चीज़ बता दूं आपको, चूंकि गणित में शंकु पढ़ने वाले हैं तो जिस कोई भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम का आप तैयारी कर रहे हैं जिसमें भी शंकु आपका है, तो देखिए गणित तो ऐसा है कि सब में कंपलसरी रहता है। अगर ये आपके सिलेबस में है तो बिल्कुल अध्ययन कर सकते हैं और बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा आपके ऑल कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए होता है। मैथ्स जो होता है आप सभी जानते हैं। एक चीज़ मैं बता दूं आपको कि जो भी चीज़ बातें बताई जाती है उसको बिल्कुल ध्यान से सुना कीजिए आप लोग। एक चीज़ और है कि इसमें जो है पटवारी का जो हम लोग अभी छत्तीसगढ़ पटवारी परीक्षा का जो प्रैक्टिस सेट जारी कर रहे हैं, ये जो है बहुत ही महत्वपूर्ण है। GK GS का जरूर देखें आप लोग। चूँकि यहाँ पर दोस्तों हम बता दूं मैं आपको कि यहाँ पर जो है पटवारी परीक्षा की अगर बात करें तो 30 नंबर का आपका मैथमेटिक्स आने वाला है और 35 नंबर का आपका GK GS है। तो आप ध्यान रखिएगा, GK GS है तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। देखिए 35 नंबर इसमें तो सब करेंगे, हिंदी, अंग्रेजी, बाकी जो आपके सब्जेक्ट हैं, बाकी जो आपके चैप्टर में हैं उसको तो सब करेंगे। बाकी जो है जैसे गणित है तो ये गणित क्या है, प्लस होता है। ध्यान रखिएगा, मैं बार बार बता रहा हूँ आपको, छात्रावास अधीक्षक खास करके जो छात्रावास अधीक्षक की तैयारी कर रहे हैं और पटवारी की तैयारी कर रहे हैं वो इन चीज़ों को बिल्कुल ध्यान रखेंगे। तो आज हमारा टॉपिक है दोस्तों शंकु। आज हम पढ़ने वाले हैं शंकु कोण। ये ऑल कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। तो ये पार्ट वन है आपका, ये क्या है, पार्ट वन है, ध्यान रखिएगा। पार्ट टू भी जारी होगा। इसके बाद बता दूं मैं आपको, गोला हो गया आपका, गोला, बेलन, घन, घनाभ, सारे को मैं अब जो है कंप्लीट कराऊंगा। एक समय में आपका GK GS का प्रैक्टिस सेट भी डलेगा, तो उसे भी आप लोग जरूर देखा कीजिएगा। चलिए, कभी कभी होता क्या है, आप, आप लोग एक चीज़ देखते हैं बाकी नहीं देख पाते, तो उसमें दिक्कत होता है। चलिए फिर बोलते हैं कि सर नहीं आया। सारे प्रैक्टिस सेट जब आप अभ्यास करेंगे तभी आपको फायदा होगा। चलिए देखते हैं, एक मान लीजिए शंकु के बारे में अगर हम लोग देखते हैं, सबसे पहले गणित कैसे कैसे पूछा जाता है, व्यापम में कैसे पूछा जा रहा है या कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में कैसे पूछा जाता है, खासकर कभी हम पटवारी के बारे में बात करेंगे तो देखिए इसमें सबसे पहले हम देखेंगे कि शंकु क्या, सबसे पहले देखेंगे शंकु। तो शंकु पहले हम समझ जाएं, ये क्या है शंकु, आप सभी जानते हैं ये शंकु है। अब देखिए शंकु जो है, सबसे पहले आप देखिए इसको कोई भी नाम डिनोट कर सकते हैं आप, ए, बी और ये सी। अब देखिए यहां से यहां तक, इसको ओ नाम दे दीजिए, ए से ओ को मिला दीजिए। अब चलिए देखते हैं कि ये जो है शंकु है, तो शंकु अब यहां तो वृत्त बना है, ये वाला देख रहे हैं आप। यहां देखिए, मैं आपको एक समझाने के लिए सामान्य चीजें बता रहा हूं। ये वाला जो दिख रहा है, ये वाला, ये क्या है आपका तिर्यक ऊंचाई कहते हैं, इसको एल से डिनोट करते हैं। ये क्या है, तिर्यक ऊंचाई, एल से डिनोट करते हैं। और ए से, ए से किसको, सी तक, ए से जो ओ तक है इसको किससे डिनोट करते हैं, एच से, मतलब ये ऊंचाई होता है। ये क्या होता है, ऊंचाई होता है। चाहे तो आप हिंदी में लिख सकते हैं, ये ऊंचाई है एच, और ये वाला जो है ये क्या है, तिर्यक ऊंचाई है आपका, ये क्या है, तिर्यक ऊंचाई है। अब देखिए ओ से सी तक ये क्या है, आर से डिनोट करते हैं, ये है आपका त्रिज्या, ये क्या है आपका त्रिज्या। तो यहां तक तो आपको समझ में आ गया होगा। अब देखिए आपका क्वेश्चन कैसे बनेगा, ये तो सामान्य चीज था, आपको समझाने के लिए मैं बताया। अब देखते हैं कि इसमें क्या-क्या चीजें हैं। तो इसमें सबसे महत्वपूर्ण चीज जो है शंकु का महत्वपूर्ण सूत्र है। सबसे पहले तो एक क्वेश्चन यहीं से बनता है आपका। तो दोस्तों ये सारे चीज को आपको याद रखना है। तो चलिए देखते हैं शंकु के वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल, शंकु के पृष्ठ का क्षेत्रफल या पार्श्व पृष्ठ का क्षेत्रफल क्या होता है, पाई आर एल, ये सूत्र होता है पाई आर एल, ये याद रखेंगे आप लोग। शंकु के वक्र पृष्ठ या शंकु के पार्श्व पृष्ठ का क्षेत्रफल क्या होता है, पाई आर एल। अब देखिए सेकेंड नंबर का देखिए, शंकु के आधार का क्षेत्रफल क्या होता है, तो इसका सूत्र होता है पाई आर स्क्वायर. अब कैसे याद रखेंगे, पाई आर एल, ये ध्यान रखिएगा तो याद हो जाएगा आपको, दो बार चार बार लिखेंगे तो। आधार का क्षेत्रफल क्या है, पाई आर स्क्वायर है। अब देखिए शंकु का संपूर्ण पृष्ठ क्या है, तो पाई आर अब हो जाएगा आर प्लस एल, ध्यान रखिएगा। यह है शंकु का संपूर्ण पृष्ठ। शंकु का आयतन क्या है, वन एक बटे तीन पाई आर स्क्वायर एच, ये है शंकु का आयतन। और बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा, ये आपका पूछा भी गया है, आपके व्यापम में पूछा भी गया है कि शंकु का आयतन, और आपके ऑप्शन में दे दिया जाता है किसको, फार्मूला को। तो ये फार्मूला तो आपको याद रखना ही है। वृत्त के त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल एक्स्ट्रा बता देता हूं आपको मैं, ताकि कोई भी तरह से क्वेश्चन आपसे छूटे नहीं, आपसे न छूटे। 360 गुणा ये हो जाएगा पाई आर स्क्वायर, थीटा बटे 360 अंश गुणा पाई आर स्क्वायर. तो ये हो गया आपका वृत्त के त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल। तो देखिए ये चार चीजों को मान लीजिए ये आपको याद नहीं है, अगर मान लीजिए फार्मूला अगर पूछ दिया जाए तो ये याद रखना है आपको, लेकिन ये चारों को बिल्कुल आपको अच्छे तरीके से याद रखना है, क्योंकि एक क्वेश्चन दोस्तों, एक क्वेश्चन आपका यहीं से बन जाता है, चाहे वो पीएससी हो चाहे एसएससी को देख लीजिए, क्वेश्चन यहीं से उठा देते थे। कभी कभी होता क्या है, शंकु का वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल भी पूछ दिया जाता है, ये सारी बातें। दूसरी बात, आयतन पूछ दिया जाता है, कंफ्यूज किया जाता है कि एक बटे दो पाई आर स्क्वायर है, तो आपको याद नहीं होता, तो इसको जो है सबसे पहले कंठस्थ कर लीजिए आप लोग, इसमें से एक क्वेश्चन बनता है। अब चलिए देखते हैं क्वेश्चन देखते हैं इससे रिलेटेड, इससे रिलेटेड क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन, तो सबसे पहले दोस्तों मैं ये चीज बता दूं आपको कि मैं ऐसा क्वेश्चन लेकर के आया हूं आपके लिए कि इसमें जो है आप देखेंगे एक तो सरल से हम लोग जो है कठिन की ओर जाएंगे, ये इसको स्किप नहीं करिएगा, सबसे पहले आप शुरू से देखते ही जाएंगे तभी आपको समझ में आएगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन क्या है? पहला क्वेश्चन में देखिए, एक लंब वृत्तीय शंकु का वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिसकी तिर्यक ऊंचाई कितना है 20 सेंटीमीटर तथा आधार की त्रिज्या कितना है 7 सेंटीमीटर। तो सीधा सीधा हम लोग सॉल्व करते हैं, अब देखते हैं क्या आएगा इसमें। चलिए क्या क्या दे दिया गया है, जो जो दिया गया है उसको लिख लीजिए। जिसकी तिर्यक ऊंचाई, मैं एक्चुअल में आपको कॉन्सेप्ट बेस्ड समझा रहा हूं, हर जगह ट्रिक नहीं काम आता दोस्तों, ये भी ध्यान रखिएगा, ट्रिक आप हर जगह मत आजमाइए, इसको बनाना ही पड़ेगा आपको। तो चलिए, जिसकी तिर्यक ऊंचाई मतलब किससे डिनोट किए थे, पहले मैं बता चुका हूं, तिर्यक ऊंचाई को एल से डिनोट करते हैं। किसके किससे डिनोट करते हैं, एल से। तो ये हो गया तिर्यक ऊंचाई, कितना दिया है आपका 20 सेंटीमीटर, तो लिख लीजिए 20 सेंटीमीटर, हिंदी में लिखे चाहे इंग्लिश में। अब देखिए आधार की त्रिज्या क्या है, तो त्रिज्या को किससे डिनोट करते हैं, आर से। त्रिज्या क्या है, 7 सेंटीमीटर, ये तो समझ में आ गया होगा आपको। अब क्या करेंगे हम लोग, कह रहे हैं शंकु का वक्र वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। तो शंकु के वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल क्या होता है, अभी मैं बताया आपको, शंकु के वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल का क्षेत्रफल तो ये होता है पाई आर एल। अब देखिए पाई आर एल, पाई का मान कितना होता है, ध्यान रखिएगा, पाई का मान होता है दोस्तों बाईस बटे सात, नोट कर लीजिए आप लोग इसे, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। पाई का मान होता है बाईस बटे सात, तो यहां रख दीजिए बाईस बटे सात गुणा आर कितना दिया है, यहां से देखिए आर कितना है 7 सेंटीमीटर, बहुत जल्दी तरीके से निकाल सकते हैं। एल कितना है 20 सेंटीमीटर, सीधा 7 को 7 से कटा दीजिए और यहां कर लीजिए बाईस गुणा बीस, कितना आ जाएगा, बाईस गुणा बीस कितना आ जाएगा देख लीजिए। चाहे तो आप कैसे कर सकते हैं, बाईस गुणा बीस ऐसे भी निकाल सकते हैं, ये 400 कितना आ जाएगा 40, तो ये आ जाएगा आपका 440 वर्ग सेंटीमीटर। कितना होगा, या चाहे तो ऐसा लिख सकते हैं, ऐसा भी आ जाता है। जो भी आपके ऑप्शन में दिखे तो आपका सही आंसर आ जाएगा 440 वर्ग सेंटीमीटर। ये आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा पहला क्वेश्चन का। तो देखिए ये सरल है, सरल करके नहीं छोड़ेगा, आखिरी में आपको मिलेगा कठिन वाला गणित। थोड़ा सा जिस तरह से आपके एग्जाम में लेवल में क्वेश्चन पूछा जाता है दोस्तों, उस तरह से हम लोग लास्ट में देखेंगे। सरल से शुरू कर रहे हैं और कठिन में खत्म करेंगे। तो चलिए देखते हैं, इसमें देखिए अब यदि शंकु की तिर्यक ऊंचाई कितना है 11 सेंटीमीटर, तथा आधार का व्यास कितना है 28 सेंटीमीटर। अब देखिए यहाँ व्यास दिया है तो उसके संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल क्या होगा। देखिए वहां वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल पूछा था, यहां संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल पूछ रहा है। तो अब ध्यान रखिएगा व्यास दिया है तो पहले तो लिख लीजिए शंकु की तिर्यक ऊंचाई। तो सॉल्व करने से पहले हम क्या करते हैं, जो जो दिया होता है उसे लिखते हैं। तो शंकु की तिर्यक ऊंचाई, तिर्यक ऊंचाई को किससे डिनोट करते हैं, एल से करते हैं। अब देखिए यहां तो क्या दे दिया है व्यास, तो व्यास तो अभी देखे नहीं है कैसे निकालते हैं। अब व्यास दिया है तो त्रिज्या मैं बताऊंगा अभी आपको। चलिए देखते हैं तिर्यक ऊंचाई को किससे डिनोट कर दिए, एल से। तो एल कितना है हमारा 11 सेंटीमीटर, लिख लीजिए। इसके बाद देखिए व्यास दिया है, व्यास कितना दिया है लिख लीजिए व्यास, तो व्यास दिया है आपको 28 सेंटीमीटर, ये आपका व्यास है। तो व्यास जब दे दिया है तो त्रिज्या निकालने के लिए कैसे करते हैं, जब व्यास दिया है तो त्रिज्या जब निकाला जाता है तो त्रिज्या होता है व्यास बटा दो, ध्यान रखिएगा व्यास बटा दो। तो देखिए त्रिज्या निकालने के लिए अब देखिए व्यास कितना दिया है हमारे पास 28 सेंटीमीटर। हमेशा कोई भी गणित में ऐसा दिया जाए तो उसको ध्यान रखिएगा, तो दो में चौदह से कट जाएगा तो ये हो जाएगा चौदह सेंटीमीटर। ये समझ में आ गया आपको। अगर आपको व्यास दिया है और त्रिज्या निकालना है तो व्यास बटे दो होगा, तो यहां से त्रिज्या आपको प्राप्त हो जाएगा। अब देखिए यहां, अब देखिए व्यास तो दिया था, अब त्रिज्या कितना प्राप्त हो गया लिख लीजिए, आर बराबर कितना मिल गया हमको चौदह सेंटीमीटर, ये आपको मिल गया। अब चलिए देखते हैं संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए कह रहे हैं, तो शंकु का संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल क्या, शंकु का संपूर्ण पृष्ठ का पृष्ठ का क्षेत्रफल लिख लीजिए, संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल। देखिए वहां ऐसे नहीं बनाना है आपको, आपके पास समय कम है, मैं यहां आपको समझाने के लिए बता रहा हूं, आप ये मत समझिएगा सर आराम से बता रहे हैं, यहां आपको समझाने के लिए बता रहा हूं, आप वो क्षेत्रफल लिखते मत रहिए, सीधा सूत्र लगा दीजिए। तो क्या हो जाएगा पाई आर, सूत्र क्या होता है आर प्लस एल, ध्यान रखेंगे। तो शंकु का संपूर्ण पृष्ठ का जो क्षेत्रफल है ये होता है pi r r plus L. अब इसमें मान रख दीजिए आप। अब देखिए पाई का मान क्या है बाईस बटे सात है, शुरू में बता चुका हूं आपको। आर कितना प्राप्त हो गया हमको यहां से चौदह, तो यहां लिख लीजिए चौदह, और यहां लिख लीजिए आर कितना है तो यहां चौदह रख लीजिए, और प्लस एल कितना है, देखिए एल कितना है हमारे पास, तो एल है हमारे पास कितना ग्यारह, कितना है हमारे पास ग्यारह सेंटीमीटर, ध्यान रखिएगा। आर हमारा कितना है चौदह सेंटीमीटर आ गया, एल कितना दिया हुआ है एल ग्यारह आ गया, तो ये चीज आपको ध्यान रखना है। अब यहां से कटा दीजिए, सात दो ने चौदह, ये दो, अब देखिए गुणा कर लीजिए, बाईस गुणा दो हो जाएगा तो चवालीस हो जाएगा, और गुणा चौदह और ग्यारह को जोड़ दीजिए तो कितना हो जाएगा छब्बीस, कितना हो जाएगा सॉरी पच्चीस हो जाएगा, कितना हो जाएगा पच्चीस।
चौदह और ग्यारह को जोड़िए कितना हो जाएगा, पच्चीस हो जाएगा। अब गुणा कर लीजिए, बाईस दूने चवालीस और चवालीस गुणा कितना हो जाएगा, पच्चीस। तो गुणा कर लीजिए कितना आ जाएगा, चवालीस गुणा पच्चीस, ऐसे गुणा कर सकते हैं आप, पाँच चौक बीस की शून्य दो, पाँच चौक बीस दो बाईस, अब ये हो जाएगा आठ और ये हो जाएगा आठ, शून्य आठ दो दस की शून्य, हाथ के लायक आठ दो दस एक ग्यारह, तो ये हो जाएगा ग्यारह सौ। तो अब आ जाएगा आपका आंसर ग्यारह सौ वर्ग सेंटीमीटर। चाहे तो आप ऐसे लिख सकते हैं या वर्ग सेंटीमीटर भी, जो भी आपका ऑप्शन में ग्यारह सौ वर्ग सेंटीमीटर दिखता है ये आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तो ये तो शंकु से संबंधित क्वेश्चन था। अब चलिए देखते हैं इस तरह का क्वेश्चन, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों, अभी तक तो हमने सरल को देखा, अब चलिए देखते हैं अगला जो है आपका तीसरा क्वेश्चन। और बता दूं मैं आपको शुरू ही बताया हूं कि शुरू हम सरल से शुरू करेंगे और आखिरी में हम लोग देखेंगे कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन किस तरह से आपके व्यापम में पूछे जाते हैं। तो देखिए ये जो क्वेश्चन है ये इंपॉर्टेंट बनता है आपका, ये जो क्वेश्चन देख रहे हैं आप बहुत ही इंपॉर्टेंट है, एमपी टिक कर लीजिए। इस तरह से क्वेश्चन आपके व्यापम में पूछा जाता है। देखिए ये थोड़ा घुमा के पूछा जाता है, उसमें ये नहीं कहता कि आपको वक्र पृष्ठ निकालना है या फिर क्षेत्रफल निकालना है, ये समझ में नहीं आता हमको वहाँ एग्जाम में। तो आपको इस प्रश्न को अच्छे से पढ़ना है, कोई भी क्वेश्चन आ जाता आता है आपका तो उसको आपको अच्छे से पढ़ना है। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन क्या है। यदि एक जोकर की शंक्वाकार टोपी, देखिए यदि एक जोकर की शंक्वाकार टोपी के आधार की त्रिज्या कितना है, सात सेंटीमीटर है तथा ऊंचाई कितना है, चौबीस सेंटीमीटर हो, तो कितना टोपी बनाना है हमको, पांच टोपी बनाने के लिए लगने वाली सीट का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। देखिए यहां पर कहीं पता नहीं चल रहा है क्या निकालना है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कैसे आपको बनाना है। सबसे पहले देखिए, देखिए ये यदि जोकर की शंक्वाकार टोपी, सबसे पहले तो मान लीजिए हम बनाते हैं एक जोकर की शंक्वाकार टोपी, यहां बना लीजिए। मान लीजिए जोकर की टोपी कैसे होती है, ऐसे ही होती है, टोपी शंक्वाकार होती है, शंकु की आकृति की होती है, एक लंबा वाला टोपी आप देखे होंगे। इसको आप चाहे तो डिनोट कर सकते हैं कोई भी नाम से, ए बी सी, हम लोग यहाँ ए बी सी दे देते हैं। अब देखिए यहाँ से यहाँ को आप ये इसको ओ दे सकते हैं, चाहे तो आप इसको ऐसे लकीर भी खींच सकते हैं जैसा भी, ये समझाने के लिए आपको। तो सबसे पहले देखिए क्या बोल रहा है कि यदि एक जोकर की शंक्वाकार टोपी के आधार की त्रिज्या कह रहा है, आधार की त्रिज्या मतलब ये वाला जो है, ये वाला जो दिख रहा है ओ से सी तक, ये आधार की क्या है, त्रिज्या है। तो इसको क्या करेंगे, ये कितना दिया है सात सेंटीमीटर, तो लिख लीजिए सात सेंटीमीटर। अब देखिए क्या बोल रहा है, ऊंचाई एच, तो ऊंचाई क्या है, ये वाला जो है ए से ओ तक, ये क्या है ऊंचाई, तो इसको एच से डिनोट करते हैं। और ए से सी तक जो दिया है ये क्या है आपका एल, इसको कहते हैं तिर्यक ऊंचाई, एल से डिनोट करते हैं, आपको बता चुका हूं मैं शुरू में ही। तो अब कैसे हल करना है आपको, चलिए देखते हैं। सबसे पहले तो आप लिख लीजिए, यहाँ पे सॉल्व कर लीजिए। सबसे पहले जो दिया है इसको आपको लिखना है। देखिए आधार की त्रिज्या मतलब कितना दिया है, त्रिज्या किसको डिनोट करते हैं आर से, तो त्रिज्या कितना दिया है सात सेंटीमीटर, ये तो हो गया। अब देखिए ऊंचाई, ऊंचाई क्या दिया है, देखिए ये जोकर की शंक्वाकार टोपी की आधार की त्रिज्या मतलब आर दिया है, कितना दिया है सात, और यहाँ ऊंचाई कितना दिया है तो लिख लीजिए ऊंचाई बराबर है आपका चौबीस सेंटीमीटर, ध्यान रखिएगा।
अब देखिए एल दिया है क्या आपके क्वेश्चन में, कहीं भी तिर्यक ऊंचाई लिखा है, कहीं भी नहीं लिखा है, तो एल आप लिख लीजिए, एल बराबर हमको कुछ भी नहीं पता। तो सबसे पहले यहाँ क्या निकालना है आपको, एल निकालना है, एल निकालना है। तो यहां से आप देख सकते हैं क्या निकालना है आपको, एल। तो तुरंत आपको पता चल गया, कोई भी चीज क्वेश्चन दिया है तो ऐसे लिख लीजिएगा आप लोग, फिर एल हमको पता नहीं है तो एल निकालना है। तो उसके लिए पहले देखिए किसको निकालना है, एल मतलब इस तिर्यक ऊंचाई को निकालना है। तो अब सबसे पहले देखिए ए ओ और सी, यहां से यहां तक ए ओ और सी, यहां ऐसे बना लीजिए, ये अलग से मैं निकाल के समझा देता हूं आपको, एकदम क्लियर हो जाएगा। ए ओ और सी, ये क्या है, समकोण त्रिभुज बन गया। ये क्या बन गया, समकोण त्रिभुज बन गया। यहीं पे एच दिया है, यहां एल है और ये आर है। तो देखिए एच कितना दिया है, 24 सेंटीमीटर, आर कितना दिया है आपका, यहां से लिख लीजिए 7 सेंटीमीटर, आर कितना है ये वाला 7 सेंटीमीटर दिया है, लेकिन एल यहां पे कुछ भी नहीं है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, चूंकि पाइथागोरस प्रमेय लगाएंगे, अब ये समकोण त्रिभुज दिख रहा है, एल पता नहीं है, तो पाइथागोरस प्रमेय क्या कहता है, कर्ण का वर्ग, चाहे तो आप सूत्र लिख सकते हैं, कर्ण का वर्ग बराबर लंब का वर्ग, ये क्वेश्चन यहां से भी बनता है, धन आधार का वर्ग। अब देखिए इसे कैसे सॉल्व करेंगे, तो देखिए लंब का वर्ग धन आधार का वर्ग। अब चलिए देखिए कर्ण का वर्ग, तो कर्ण क्या है, ये वाला जो भुजा होता है ये कर्ण होता है, ध्यान रखेंगे ये क्या है, कर्ण है, और ये वाला जो भुजा है ये क्या है, लंब है, और ये वाला आर वाला जो है ये क्या है, आधार है। तो अब यहां से देखिए कर्ण का वर्ग मतलब कर्ण क्या दिया है, एल दिया है, तो यहां लिख सकते हैं आप एल का वर्ग बराबर लंब क्या दिया है, देखिए लंब क्या दिया है यहां पर, लंब मतलब एच है, तो यहां दिया है 24 का वर्ग, यहां रख लीजिए धन, आधार क्या दिया है 7, तो ये हो जाएगा 7 का वर्ग। अब चलिए देखते चलिए, अब एल का वर्ग बराबर 24 का वर्ग मतलब 24 गुणा 24, तो कितना हो जाएगा 576 धन सात सते उनचास। तो अब टोटल जोड़ेंगे तो एल का वर्ग बराबर कितना आएगा 625। अब क्या हो जाएगा, एल बराबर ये जो स्क्वायर है इधर चला जाएगा तो हो जाएगा 625। इतना तो समझते हैं आप, ये स्क्वायर लगा है यहाँ पे तो ये कहाँ चला जाएगा अंडर रूट में, और एल बराबर हो जाएगा आपका कि ये 625 का हो जाएगा 25 गुणा 25, तो कितना आ गया 25 आ गया, क्योंकि ये दो जब जोड़ी बन जाता है बाहर निकल जाता है, तो क्या आ गया हमारा एल क्या निकल गया 25 सेंटीमीटर। यहां से हमारा एल क्या निकल गया 25 सेंटीमीटर। ये जो एल है ये कितना निकल गया हमारा 25 सेंटीमीटर। अब देखिए क्या कहता है, अब <coughs> सॉरी, अब देखिए पांच टोपी बनाने के लिए कितना बोल रहा है, पांच टोपी बनाने के लिए लगने वाली सीट का क्षेत्रफल। तो भाई कोई भी गणित बनाएंगे तो डायरेक्ट पांच टोपी तो नहीं निकालेंगे, सबसे पहले हमको क्या निकालना पड़ेगा, एक टोपी की कीमत निकालना पड़ेगा। एक टोपी का सॉरी अगर कीमत दिया तो कीमत, क्षेत्रफल दिया तो क्षेत्रफल। तो सबसे पहले एक टोपी का क्षेत्रफल हमको ज्ञात करना है। क्या करना है हमको, एक टोपी का क्षेत्रफल ज्ञात करना है। तो सबसे पहले देखिए एक टोपी में लगने वाला, एक टोपी में लगने वाला लगने वाली जो सीट का क्षेत्रफल है इसको निकालेंगे तो एक टोपी में लगने वाला सीट का क्षेत्रफल मतलब पाई आर एल वक्र पृष्ठ निकालना है यहाँ पर। अब देखिए तो पाई का मान होगा बाईस बटे सात गुणा आर कितना है हमारे पास सात सेंटीमीटर, तो यहाँ सात लिख लीजिए। अब तिर्यक ऊंचाई का कितना निकाले हैं अभी पच्चीस, तो यहाँ लिख लीजिए पच्चीस। अब देखिए सात सात से कट गया तो बाईस गुणा कितना हो जाएगा पच्चीस, तो बाईस गुणा पच्चीस कर लीजिए कितना आएगा, आप चाहें तो ऐसे करके देख सकते हैं, पाँच दो दस के शून्य, पाँच दो दस ग्यारह और ये हो जाएगा चवालीस, तो कितना हो जाएगा शून्य चार एक पाँच और चार एक पाँच, पाँच सौ पचास। अब आ गए ये कितना आ गया हमारे पास पाँच सौ पचास वर्ग सेंटीमीटर, ध्यान रखिएगा ये कितना आ गया पचास, पाँच सौ पचास वर्ग सेंटीमीटर। ये क्या है, एक टोपी का निकला, एक टोपी के लगने वाली सीट का क्षेत्रफल मतलब पाई आर एल वक्र पृष्ठ निकाले, एक लगने वाला क्षेत्रफल पूछ रहा मतलब वक्र पृष्ठ निकालना है आपको, तो वक्र पृष्ठ का सूत्र होता है शंकु का पाई आर एल, शुरू में बता चुका हूं आपको। अब क्या करना है आपको देखिए, अब यहीं पे ध्यान रखना है, चूंकि एक टोपी में कितना लग रहा है पाँच सौ पचास वर्ग सेंटीमीटर, हमें आवश्यकता पड़ रही सीट की कितने, एक पांच टोपी बनाने के लिए लगने वाली सीट का क्षेत्रफल पूछ रहा है, तो हमको एक टोपी का क्षेत्रफल, सीट का क्षेत्रफल कितना निकला पाँच सौ पचास वर्ग सेंटीमीटर, तो पांच का कितना निकलेगा तो पांच गुणा पाँच सौ पचास, ध्यान रखिएगा। अब पांच में गुणा करेंगे, एक में पाँच सौ पचास लगेगा तो पाँच में पाँच सौ पचास का गुणा कर दीजिए तो कितना हो जाएगा पाँच शून्य शून्य, पाँच पाँच छः पच्चीस की पाँच हाथ के लगा पाँच पाँच छः पच्चीस और तो सत्ताईस, सत्ताईस सौ पचास वर्ग सेंटीमीटर, तो ये आ जाएगा आपका आंसर। देख लीजिए एक बार और गुणा करके, पाँच शून्य शून्य, पाँच पंचे पच्चीस की पाँच हाथ की लाया दो, पाँच पंचे पच्चीस और दो सत्ताईस, जी हाँ, तो सत्ताईस सौ पचास वर्ग सेंटीमीटर आपका आंसर इसका निकल जाएगा। तो ये था दोस्तों आपका तीन क्वेश्चन मैं बता दिया हूं आपको, तीनों क्वेश्चन आप सॉल्व कर लिए, ये सरल था। अगले पार्ट में देखिए ये पार्ट वन था, मैं पहले बता चुका हूं ये पार्ट वन था, ध्यान रखिएगा जो भी चीज़ बोला जाता है अच्छे से सुना करिए आप लोग, बीच में स्किप करके ना देखा नहीं देखा करिए, क्योंकि बीच बीच में फिर आप क्वेश्चन पूछते हैं समझ में नहीं आता, पूरा देखेंगे तभी गणित समझ में आएगा और वहाँ जितना अभ्यास करेंगे उतना आप क्वेश्चन सरल ही बनेगा। तब देखिए शंकु से पहला तो यह है कि महत्वपूर्ण सूत्र बन जाता है, पहला चीज़, पहला चीज़ क्या बनता है, शंकु से महत्वपूर्ण सूत्र बनता है, और इसके बाद जो है ये जो क्वेश्चन इस टाइप से पूछा जाता है उसको बनेगा। अब देखिए घन घन आप बताऊंगा अगला मैं, बेलन पे आएगा, गोला पे आएगा, लगातार अब हमारा गणित का जारी रहेगा। साथ ही साथ आपका GK GS का प्रैक्टिस सेट कराया जाता है, उसे आप बिल्कुल सारे के सारे सॉल्व करिए, क्योंकि उसको सॉल्व नहीं करेंगे, जितना अधिक से अधिक सॉल्व करेंगे उतना ही आपका एग्जाम बहुत ही अच्छा बनते जाता है, मतलब आपकी तैयारी पूर्ण होते जाती है। मतलब जितना आप तैयारी करेंगे उतना ही अच्छा आप एग्जाम देंगे ना, उतना ही अच्छा आपको क्वेश्चन का, आ, बहुत सारे क्वेश्चन जब करेंगे तो क्वेश्चन सिलेक्शन आपके पास हो जाएगा, बहुत सारा क्वेश्चन आपके पास होता है, बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे ही जानकारी में आ जाता है तो आपसे बनता है। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो जो है पार्ट टू जारी होगा, इसका कौन सा होगा, पार्ट टू जारी होगा। तो अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन में ऑल प्रेस कर लीजिएगा, ताकि जब भी इस तरह का वीडियो डाले उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।